Hello friends, welcome back to my channel Passion for Literature. और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे 12 years a slave summary. आज इस वर्क की समरी आज इस वीडियो में हम करेंगे और ये one of the most important work है और इससे रिलेटेड डिटेल समरी आज इस वीडियो में हम करेंगे। 12 years a slave is a 19, sorry 1853 memoir है। मेमोयर मीन्स ये पर्सनल मेमोरी पे बेस्ड है, ये एक मेमोयर है, यानी जिसने ये लिखा है ये उसकी पर्सनल मेमोरी से रिलेटेड है। एंड अ स्लेव नैरेटिव, और ये बेसिकली एक स्लेव नैरेटिव है, यानी जो अफ्रीकन अमेरिक, अमेरिकन्स रहे थे और बेसिकली जो स्लेव रहे थे उसकी, उसके लिटरेचर के अंदर ये वर्क आता है। और ये जो स्टोरी है वो है सोलोमन नॉर्थअप की और ये रिटर्न की है डेविड विल्सन ने। नॉर्थअप जो है वो एक ब्लैक मैन है जो कि बोर्न हुआ था as a free man, born हुआ था क्योंकि जो ब्लैक्स थे उनको पहले, अ, स्लेव की तरह रखा जाता था, लेकिन नॉर्थअप जो था वो एक फ्री मैन था न्यूयॉर्क स्टेट के अंदर। और कैसे उसको वॉशिंगटन डीसी ले जाया गया और किस तरह से वहाँ पे उसको slavery के अंदर बेच दिया गया डीप साउथ के अंदर, ये डिटेल उनका मेमोयर है, जो उनकी मेमोरी है, कैसे वो वहाँ से आज़ाद हुए एज ए स्लेव, और उसके बाद उन्होंने ये मेमोयर जो अपनी स्टोरी जो है वो सारी बताई है। तो ये वर्क उसी पे बेस्ड है। हम स्टार्ट करते हैं जो नो-, सोलोमन नॉर्थअप ने जो अपनी जो मेमोयर स्टार्ट किया है, जो उन्होंने अपनी स्टोरी बताई है, वो स्टार्ट किया है 1841 से। सोलोमन जो है एक ब्लैक मैन था, वो सैराटोगा, अ, न्यूयॉर्क सिटी के अंदर रहता था। वो एक हैप्पीली मैरिड था, तीन उसके बच्चे थे और वो अपनी वाइफ और अपने बच्चों से बहुत प्यार करता था। बेसिकली वो एक कारपेंटर था और वो एक बहुत ही अच्छा वॉयलिन बजाने वाला था और उसके कारण उसके आसपास के फ्रेंड्स जो है हमेशा उसको बोलते थे, अ, वॉयलिन बजाने के लिए। सोलोमन का फादर जो था वो slavery में बॉर्न हुआ था, लेकिन बाद में उनके एक लॉयर जो फ्रेंड थे हेनरी नॉर्थअप, उनकी हेल्प से उनके फादर फ्री हो गए थे। और इस तरह से जो सोलोमन है, जो मेन कैरेक्टर है, जो जिनके ऊपर ये बेस्ड ये मेमोयर है, सोलोमन एक फ्री मैन बॉर्न हुए थे। तो ऑब्वियसली वो एक कारपेंटर थे और वॉयलिनिस्ट भी बजाते थे। उसके बाद कुछ टाइम के बाद वहाँ पे, अ, जो टू वाइट मैन हैं वो सोलोमन को इनवाइट करते हैं एक बार कि हमारा एक प्रोग्राम है और वहाँ पे आपको वॉयलिन बजाना है और इसके लिए उनको काफ़ी अच्छी जो है वो, अ, पे, पेमेंट दी जाएगी। तो सोलोमन को लगा कि ये एक अच्छा, अ, अच्छा आइडिया है कि वो जाए और वहाँ पे उनके प्रोग्राम के अंदर वॉयलिन बजा दे, जिससे उनको काफ़ी पैसा मिल जाएगा।
और उसको लगा कि जो है उसके लिए उसको जाना था वॉशिंगटन डीसी। तो सोलोमन को लगा कि वो कुछ टाइम के लिए, थोड़े ही टाइम का काम है तो वो जल्दी ही वापस आएगा। तो उसने अपनी वाइफ को इस बारे में नहीं बताया और वो उन दोनों आदमियों के साथ, वाइट मैन के साथ जो है उनके साथ चला गया। और उसके बाद ये दोनों जो वाइट मैन थे ये इसको लेके जाते हैं वॉशिंगटन डीसी में और वहाँ पे सोलोमन के साथ ये ड्रिंक करते हैं और उसके बाद सोलोमन की ड्रिंक में कुछ ऐसा मिला देते हैं जिससे सोलोमन बेहोश हो जाता है। और जब सोलोमन की आँख खुलती है तो वो अपने आप को जंजीरों में बंधा हुआ पाता है और एक अंधेरी गुफा में उसकी आँखें खुलती है जब वो उठता है तो। सोलोमन देखता है, अपने आप को पाता है कि उसको किडनैप कर लिया गया है और वो जो है उसको ले जाया जाता है। एक स्लेव ट्रेडर था जिसका नाम था जेम्स बर्च। जेम्स बर्च जो है वहाँ पे उसको सोलोमन को देखता है। सोलोमन जो है उसको बोलता है कि मैं एक फ्री मैन हूँ और मुझे छोड़ दो कि मैं एक स्लेव नहीं हूँ, मैं एक फ्री मैन हूँ। और जितनी बार भी सोलोमन बार बार उसको बोलता है कि मैं एक फ्री मैन हूँ, उतनी ही बार जो है ये जो स्लेव ट्रेडर था ये उसको उतनी बुरी तरह से मारता है। उसके बाद स्लेव ट्रेडर की जो है वो सोलोमन को और बाकी जितने भी जो ब्लैक मैन, वीमेन, चिल्ड्रन जिनको भी किडनैप किया था, उन उन सबको एक शिप के से जो है न्यू ऑरलियंस जो है वो भेज देता है दूसरी जगह पे। और यहाँ पे एक स्टोरी ये भी है कि जैसे ही ये सोलोमन बताता है कि यहाँ पे एक मदर होती है और उसके दो बच्चे होते हैं, तो उनको भी बेचा जा रहा था, उनको भी दूसरी जगह भेजा जा रहा था। तो उसके लिए जो है उसकी मदर रिक्वेस्ट करती है कि मुझे जो है अपने बच्चों के ही पास रहने दो, यानी जो खरीदने वाला है, जो मुझे खरीद रहा है वो प्लीज़ मेरे बच्चों को भी खरीद ले ताकि एटलीस्ट हम फैमिली जो है इकट्ठी रह जाए। लेकिन यहाँ पे जो खरीदने वाले होते हैं वो ये कहते हैं कि नहीं, जो ये जो औरत है उसको दूसरी जगह भेज दिया जाता है फोर्सफुली और उसके बच्चे को किसी और को बेच दिया जाता है। वो औरत कई दिनों तक रोती रहती है, लेकिन ये जो है स्लेव्स के साथ होता था वहाँ पे। उसके बाद इनको जब शिप से भेज दिया जाता है दूसरी जगह, तो सोलोमन को जो है आ, बोला जा, सोलोमन का जो जो जिस नाम से बुलाया जाता है वहाँ पे सोलोमन को नाम दिया जाता है प्लेट। यानी सोलोमन बार बार ये बोल रहा है कि प्लेट कौन है, प्लेट मैं नहीं हूँ, मेरा नाम सोलोमन है। लेकिन जो स्लेव ट्रेडर है वो उसको बुरी तरह से मारते हैं और ये कहते हैं कि आज से तुम्हारा नाम प्लेट है और सोलोमन से तुम्हें कोई नहीं जानता।
उसके बाद जो है वहाँ पे एक इनको जहाँ पे नॉर न्यू ऑरलियंस में जहाँ पे भेजा जाता है तो वहाँ पे ऐसा होता है जैसे सब्जियाँ खरीदते हैं मार्केट के अंदर, ऐसे ही स्लेव्स को खरीदते हैं और वहाँ पे उनको नेकेड खड़ा किया जाता है और ताकि जो भी जो ओनर है, जो स्लेव खरीदने वाले हैं वो वहाँ पे आए, उनको देखे और उनको खरीद के ले जाए। वहाँ पे सोलोमन को फोर्ड नाम का एक इंसान जो है वो वाइट मैन खरीद लेता है। फोर्ड थोड़ा सा काइंड हार्टेड था, उसको ये लगता था कि भाई उनके साथ स्लेव्स के साथ ठीक बिहेवियर करना है, लेकिन वो slavery को इमोरल नहीं मानता था। वो मानता था कि अगर आपके पास पैसा है तो आप खरीद सकते हो। उसके बाद यहाँ पे जो फोर्ड है वो बहुत बार कोशिश करता है कि किसी तरह से वो यहाँ पे निकल जाए, यहाँ से चला जाए, लेकिन उसके सारे अटेम्प्ट जो है वो फेल हो जाते हैं। उसके बाद जो सोलोमन का जो मालिक था फोर्ड, उसके बाद उसको थोड़ी सी फाइनेंशियल कंडीशन उसकी ख़राब होती है और उस, उसको जो है ये बेच देता है टिबिट्स को। टिबिट्स जो है एक और खरीदार था जो कि सोलोमन को खरीद लेता है। उसके बाद यहाँ पे टिबिट्स इतना शॉर्ट टेम्पर्ड था कि वो बार बार सोलोमन को मारने की कोशिश करता है और सोलोमन किसी तरह से अपने आप को बचा लेता है, क्योंकि उसको पता था कि उसको यहाँ से किसी भी तरह से निकलना है, किसी तरह से अपने आप को बचाना है। एक बार तो उसको यहाँ तक कि उसको फांसी पर भी टांग देते हैं, लेकिन किसी तरह से सोलोमन जो है वो अपने आप को बचा लेता है। उसके बाद टिबिट्स जो है वो सोलोमन को एक और दूसरे वाइट मैन को बेच देता है, जिसका नाम होता है एडवर्ड एप्स। और वो एडवर्ड एप्स जो है एक बहुत ही बुरा ब्रूटल इंसान था, जो अपने स्लेव्स को बहुत ही बुरी तरह से मारता है। और बेसिकली इसका जो है वो कॉटन का प्लांटेशन था और यहाँ पे रुई निकालने का काम जो है ये सारे स्लेव्स करते हैं। और यहाँ पे एक लड़की भी होती है जिसका नाम होता है पैट्सी। पैट्सी जो है यहाँ पे सब जितने भी रुई निकालने वाले होते हैं उनको रोजाना का हंड्रेड के जी जो है वो कॉटन निकालना होता है और सबसे ज़्यादा जो कॉटन निकालने का काम है वो पैट्सी करती है। जो एक दिन का सौ किलो कॉटन नहीं निकाल पाता उसको बुरी तरह से रात को कोड़े मारे जाते हैं। और यहाँ पे जो एप्स होता है वो कोड़े भी मारता है और जब उसका मन करता है एंटरटेनमेंट के लिए, जब सारे स्लेव्स थक हार के सो जाते हैं तो उनको रात को बुलाता है कि उसको एंटरटेन किया जाए, उसके लिए डांस करे और उसके लिए म्यूजिक प्ले करे। तो ये सारा काम ये स्लेव्स कराता है और सारा दिन उनसे काम करवाता है और उनको कोड़े मारता है। उसके बाद बहुत बार ये होता है कि एप्स जो है, एप्स के आदमी आते हैं रात को और पैट्सी को अपने साथ ले जाते हैं, यानी एप्स के लिए ले जाते हैं। और क्यों ले जाते हैं ये इसमें मैंने मेंशन कर रखा, आप रीड कर लीजिएगा। उसके बाद एक बार ये होता है कि पैट्सी जो है इतना परेशान हो जाती है कि वो कहीं पे भी दिखाई नहीं देती और वो सोलोमन के पास जाती है और सोलोमन को कहती है कि मैं इस लाइफ से बहुत ज़्यादा परेशान हो गई हूँ और एक काम करो, तुम मुझे किसी तरह से मार दो तो मैं इस लाइफ से छुटकारा पाना चाहती हूँ और जो है आ, आ, मुझे नहीं जीना है। उसके बाद जो एप्स की वाइफ होती है वो पैट्सी से बहुत ज़्यादा जेलस होती है और वो चाहती है कि उसका हस्बैंड उसको बुरी तरह से मारे और एप्स जो है वो पैट्सी को दिन में बहुत बुरी तरह से मारता है। एक बार पैट्सी जो है वो कहीं दिखाई नहीं देती और जब वो वापस आती है तो एप्स उसको कोड़े से मारता है। पहले वो सोलोमन को बोलता है उसको कोड़े मारने के लिए, लेकिन सोलोमन धीरे धीरे मारता है तो वो उसको सोलोमन को भी मारने की कोशिश करता है और इस तरह से वो लेके कोड़ा खुद से और खुद पैट्सी को बहुत ज़्यादा मारता है कि उसकी पूरी बॉडी से ब्लड निकलना शुरू हो जाता है। तो उसके बाद सोलोमन की लगातार सोचता रहता था अपनी फ्रीडम के बारे में कि किसी तरह से वो यहाँ से निकल पाए। एक बार वो भागने की भी कोशिश करता है, लेकिन रास्ते में देखता है कि जो वाइट मैन है वो बाकी तीन जो स्लेव्स थे उनको फांसी पे टांग रहे थे, तो वो देख के बहुत बुरी तरह से डर जाता है कि क्योंकि उनके गले में एक जो भी उनको मालिक इनका खरीदता था वो एक टाइप से इनके गले में एक पट्टा डालते डालता था, जिसे पता चलता था कि ये किस ओनर के स्लेव्स हैं। तो जैसे कुत्तों के गले में पट्टा डाला है ऐसे डाला जाता था। तो उन्होंने इवेंचुअली सोलोमन को देख लिया, जो बाकी जो वाइट मैन थे वो जो अपने स्लेव्स को टांग रहे थे। तो फिर उन्होंने पूछा कि तुम कहाँ जा रहे हो? तो सोलोमन ने कहा कि मैं मार्केट से सब्जियाँ लेने जा रहा हूँ। तो उन्होंने जब उनके गले में, सोलोमन के गले में पट्टा देखा कि ये एप्स के स्लेव्स हैं, तो फिर उसको छोड़ देते हैं। उसके बाद सोलोमन से यहाँ से भागने का जो ख्याल है वो निकाल देता है। वो सोचता है कि किसी तरह से वो कोई दूसरा अटेम्प्ट, जो दूसरी चीज़ है वो तलाश करे ताकि यहाँ से निकल पाए। और वो सोचता है कि किसी तरह से वो एक लेटर लिखे और अपने घर पे भेजे ताकि उनको पता चले कि वो यहाँ पे हैं और उनमें से कोई आके यहाँ से वो ये प्रूफ कर दे कि जो सोलोमन है वो एक फ्री मैन है, ताकि इसको यहाँ से निकाला जा सके। तो उसके बाद लेकिन वो जितनी भी कोशिश करते हैं वो बार बार फेल हो जाती है, क्योंकि वाइट मैन्स को बिल्कुल भी पसंद नहीं होता कि उनको ये पता चले कि जो सोलोमन है वो पढ़ा लिखा है। उसके बाद सारे स्लेव्स इसको मना करते हैं कि कभी भी ये रिवील मत करना कि तुम एक पढ़े लिखे हो, नहीं तो तुम्हें जान से मार देंगे। उसके बाद उसके बाद यहाँ पे काफ़ी टाइम तक ऐसे चलता रहता है, बहुत साल बीत जाते हैं प्लांटेशन फार्म पे। और यहाँ पे कुछ एक टाइम बाद एक वाइट मैन आता है जिसका नाम होता है बास। बास एक वाइट कारपेंटर था और वो जो है एक बहुत अच्छा इंसान था। उसके जो आइडियाज़ थे वो बाकियों से अलग थे और वो ही उसके जो है ये विचार थे कि जो ये, जो स्लेव्स हैं उनके साथ इतना बुरा व्यवहार नहीं करना चाहिए और वो अपोजिट था इसके slavery के खिलाफ। तो उसके बाद धीरे धीरे बास और जो सोलोमन है वो फ्रेंड हो जाते हैं और एक दिन बास को धीरे धीरे लगता है कि सोलोमन शायद कुछ कहना चाहता है। तो एक दिन सोलोमन उसको कह, बता देता है कि एक्चुअली मैं फ्री मैन हूँ और मुझे पढ़ना लिखना भी आता है, क्या तुम मेरी हेल्प कर सकते हो? तो बेस ने कहा कि मैं तुम्हारी क्या हेल्प कर सकता हूँ? तो सोलोमन कहता है कि मैं एक लेटर लिख के देता हूँ और किसी तरह से इस लेटर को पोस्ट कर दो ताकि मेरी फैमिली को ये लेटर मिल जाए और वो मुझे यहाँ से ले जाए। उसके बाद सोलोमन सारी बातें अपनी बता देता है कि कैसे वो एक फ्री मैन था और उसको कैसे यहाँ पे लाया गया किडनैप करके और उसके बाद उसको बेच दिया गया और ये स्लेव की यहाँ पे ये प्लांटेशन पे आ गया। बास जो है उसका लेटर पोस्ट कर देता है और उसके बाद काफ़ी टाइम तक कोई रिस्पॉन्स नहीं आता। उसके बाद <clears throat> बास जो है सोलोमन को कहता है कि वो कुछ टाइम के बाद साराटोगा जो है उसके प्लेस जहाँ पे सोलोमन रहता था वहाँ जाएगा और कोशिश करेगा कि जो इसके, इससे रिलेटेड जो फैमिली है उनसे मिले और उनसे बात करे और किसी तरह से यहाँ से सोलोमन को ले जाए। उसके बाद फाइनली जो है सैराटोगा में होता है क्या है कि जो लेटर था वो सोलोमन की वाइफ को मिलता है। वो जो है सोलोमन की वाइफ कांटेक्ट करती है हेनरी नॉर्थअप को। हेनरी नॉर्थअप वही इंसान था जो सोलो जिसने सोलोमन के फादर को जो है slavery से निकाला था। नॉर्थअप जो है वो परमिशन लेता है गवर्नमेंट से कि वो उसको जो है न्यू न्यू ऑरलियन्स जाने के लिए परमिशन लेता है। उसके बाद जो है जैसे ही नॉर्थअप नॉर्थअप हेनरी नॉर्थअप जो लॉयर था वो वहाँ पे जाता है प्लांटेशन फार्म में तो वो पूछता है कि सोलोमन कहाँ है। लेकिन सबसे बड़ी बात ये है कि सोलोमन को सोलोमन के नाम से वहाँ पे कोई भी नहीं जानता और सब मना कर देते हैं कि यहाँ पे सोलोमन नाम का कोई इंसान नहीं है, क्योंकि सोलोमन का नाम उन्होंने चेंज करके प्लेट रख दिया था और कोई भी जो है वो नहीं बता पाता कि सोलोमन कहाँ है। उसके बाद नॉर्थअप काफ़ी ट्राई करता है, काफ़ी सर्च करता है और उसके बाद नॉर्थअप जो है वो बास से कांटेक्ट करता है कि सोलोमन की लोकेशन कहाँ पे है, सोलोमन कहाँ पे है। ऑन जनवरी थर्ड सोलोमन और बाकी स्लेव्स जो है वो खेतों के अंदर काम कर रहे थे। उसके बाद सोलोमन देखता है कि दो इंसान गाड़ी में बैठ के आ रहे हैं। सोलोमन जो है बहुत देर तक देखता रहता है और बाद में काफ़ी देखने के बाद, क्योंकि काफ़ी साल हो गए थे, ट्वेल्व इयर्स हो गए थे, नॉर्थअप रियलाइज़ करता है, सॉरी सोलोमन रियलाइज़ करता है कि ये नॉर्थअप है। नॉर्थअप के पास सोलोमन भागता है, बहुत बुरी तरह से रोता है। नॉर्थअप जो है वो एप्स को बताता है कि सोलोमन जो है एक फ्री मैन है और उसको छोड़ दो। जो एप्स है वो काफ़ी जो है लड़ाई झगड़ा करता है कि वो अपने स्लेव को नहीं जाने देगा, लेकिन जो हेनरी नॉर्थअप है वो कोर्ट से ऑर्डर लेके आया था कि सोलोमन जो है वो फ्री मैन है और उसको छोड़ना ही पड़ेगा, अदरवाइज उसको कोर्ट जाना पड़ेगा। तो इस तरह से सोलोमन जो है वापस आता है सैराटोगा में और अपनी फैमिली से मिलता है। जब वो अपनी फैमिली से मिलता है उस बीच में बारह साल चले गए होते हैं और उसके बाद वो अपनी फैमिली और बच्चों से मिलता है। उसके बच्चे अब बड़े हो चुके होते हैं, उनकी शादी हो गई थी और उसके ग्रैंड चिल्ड्रन हो गए थे। तो यहीं पे इस मेमोयर की एंडिंग है। तो ये मेमोयर जो था वो सोलोमन नॉर्थरप का, ये एक ट्रू स्टोरी है, सोलोमन की रियल की स्टोरी है, ये मेमोयर है। तो आई होप स्टूडेंट्स ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। UGC NET की प्रिपरेशन के लिए please do like and share, subscribe my channel Passion for Literature. Thank you.